अरे इतना बड़ा साम्राज्य था, परीक्षित का विवाह भी नहीं हुआ था, सब छोड़ करके चले गए, उसको राजा बना दिया परीक्षित ने। महाराज हाँ, उसका विवाह होता है, सारे राज्यों के दिग्विजय करता हुआ जब निकलता है, एक दृश्य देखता है। क्या? एक गाय और एक बैल रो रहे। ये बैल जो है ये धर्म का प्रतीक है, धर्म का। गैया भूदेवी पृथ्वी की प्रतीक है। दोनों आपस में बात कर रहे हैं, भगवान कृष्ण के जाने के बाद अब हमारा पूछने वाला कोई नहीं है। हाँ, राजा परीक्षित का राज, और एक राजा का वेश बनाए हुए व्यक्ति दोनों को डंडे से और लात से मारता है। राजा परीक्षित ने पहले उसको डांटा। वो कलयुग था, कलयुग जो बैल और गैया को मार रहा था वो कलयुग था। राजा परीक्षित ने पहले डांटा, दुष्ट, श्री कृष्ण के भक्त के राज्य में तू कौन है जो गरीब लोगों को सता रहा है? जो गरीब लोगों को सताता है वो देवता नहीं हो सकता है, वो दैत्य होता है, वो असुर होता है। कौन है तू? वो तो घबराया कलयुग। महाराज धर्मराज जो बैल है उससे पूछा, उन्होंने कहा नहीं नहीं, कष्ट तो अपने कर्म से मिलता है, कोई किसी को कष्ट नहीं देता। वो कह सकता था इसने मारा हमको, लेकिन हमारा शास्त्र कहता है हमको अगर कुछ कष्ट मिल रहा है तो हमारे पिछले कर्म का फल है। हमको अच्छा बेटा मिला है तो हमारे पुण्य का फल है, और हमको खराब बेटा मिला है तो हमारे पाप का फल है। हाँ, बेटे को दोष ज़्यादा मत लगाओ। हमारा प्रारब्ध हमको दुख सुख देता है। अरे रोज रामायण में पढ़ते हैं, काहु न को सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सब भ्राता। अपने कर्म के अनुसार हमको पति मिलता है, बेटा मिलता है, पत्नी मिलती है। हाँ, सब कुछ अपने कर्म का फल होता है। धर्मराज बैल ने भी यही जवाब दिया, महाराज इसने नहीं मारा है तो मेरे कर्म का फल है, मैं दुखी हूँ। <clears throat> महाराज राजा परीक्षित समझ गए, ऐसा जवाब तो धर्मराज ही दे सकता है, सामान्य व्यक्ति नहीं दे सकता है। तलवार निकाली, दुष्ट कहीं का, इतने सुंदर ये दोनों हैं, इनको तो कष्ट दे रहा है। तलवार निकाल के मारने को दौड़े, वो भागा, कलयुग भागा। भागते भागते अब जाए कहाँ, जहाँ जाए वहीं महाराज राजा परीक्षित पीछे आके चरणों में गिर पड़ा, त्राहिमाम त्राहिमाम त्राहिमाम, रक्षा करो। और कलयुग कहता है महाराज राजा का एक कर्तव्य है कि जो चरणों में आ जाए उसकी रक्षा करना चाहिए, तो आप मेरी रक्षा करो, मैं आपके चरणों में आ गया। राजा परीक्षित बड़े धर्म संकट में पड़ गए, अब क्या करूं, इसको रक्षा करूं तो समस्या, मारूं तो समस्या, अब यह शरण में आ गया। राजा परीक्षित ने एक शर्त रख दी, तू मेरे राज्य की सीमा से बाहर चला जा तो मैं तेरे को मृत्युदंड नहीं दूंगा। कलयुग को बोला, कलयुग भी बड़ा बुद्धिमान था, उसने कहा आप अपनी सीमा बता दीजिए कि आपकी सीमा कहाँ तक है, उसके बाहर मैं चला जाऊं। राजा परीक्षित की सीमा सारे विश्व में थी, एक छत्र राज्य था, कहाँ जाए वो? राजा परीक्षित को सोचना पड़ा, अच्छा ठीक है मैं कुछ स्थान तेरे को दे देता हूँ, वहाँ तू रहना। चार स्थान मिले कलयुग को। देखो कलयुग कहाँ कहाँ रहता है। द्यूतम, जहाँ जुआ लोग खेलते हैं, जुआ, वहाँ कलयुग रहता है। जुआ जानते हो आप लोग? जानते हो? खेलते हो? <laughs> दिवाली वाली में तो खेलते ही होगे थोड़ा बहुत। देखो हमको सब पता है। हाँ हाँ बोलो या ना बोलो, हाँ अच्छी बात है, नहीं खेलते हो तो बड़ी खुशी की बात है, और खेलो तो बहुत ज़्यादा नहीं खेलना, दिवाली वाली की बात अलग है, यद्यपि मैं मना है हमारे धर्म ग्रंथों में। अरे जुआ के कारण ही पांडवों का विनाश होने वाला था, अगर श्री कृष्ण नहीं होते तो सब कुछ चला गया था। जहाँ जुआ होता है वहाँ कलयुग रहता है। पहला स्थान द्यूतम पानम, शराब। हाँ, जहाँ लोग शराब पीते हैं वहाँ कलयुग का निवास होता है। हाँ, शराब के नशे में शरीर खराब होता है, मन खराब होता है, बुद्धि खराब होती है, परिवार खराब होता है। इसलिए अगर आप शराब नहीं पीते हैं तो बड़ी खुशी की बात है, और अगर पीते हैं तो आज लाजपत भवन में भगवान की कथा में छोड़ने का संकल्प ले लो। अच्छी बात है कि नहीं? हाँ, ताली तो बजा रहे हो लेकिन छोड़ना पड़ेगा। <laughs> हाँ, अच्छी बात है। हाँ, उससे फायदा क्या है? लोग टेंशन को दबाने के लिए शराब पीते, लेकिन जब नशा उतर जाता है तो टेंशन और ज़्यादा बढ़ जाता है। फ़र्क क्या पड़ता है? हाँ, शरीर, लोग फॉरेनर्स लोग शराब पीते थे, वहाँ ठंडी इतनी होती थी, माइनस में टेम्परेचर चला जाता था, शरीर को गर्म रखने के लिए उसकी वो ज़रूरत है, दवा के रूप में ठीक है। लेकिन अब यहाँ तो इतनी भयंकर गर्मी, चालीस डिग्री पैंतालीस डिग्री में शराब पिए जा रहे हैं, वहाँ कौन ठंडी लग रही भाई? हाँ, तो इसलिए शराब नहीं पीना चाहिए। शराब हर तरह से, जानते हो हमारे गुरुजी बम्बई में, कल्पना जी को शायद वो स्मरण होगा, वो संस्मरण की नहीं है, किसी के घर गए थे, महाराज जी के शिष्य ही थे और नेपियन सी रोड में ही रहते थे। उनका बेटा बड़ा शराबी था और गुरुजी गए तब भी वो शराब पी के ही घर में बैठा था। जब गुरुजी गए तो जानते हो क्या कहता है? स्वामी जी आपने कभी लिया? <laughs> महाराज जी को कहता है अरे नहीं लिया तो आप क्या समझोगे इसका आनंद। हाँ, अब वो शराब के नशे में था, महाराज जी भी हंसने लगे। अब उसकी बात पे क्या भरोसा, क्या ध्यान दिया जाए, जो नशे में बैठा है उसको समझ ही नहीं क्या बोलना क्या नहीं बोलना। तो शराब जो है बुद्धि को खराब करती है, शरीर को खराब करती है, पैसे को खराब करती है, परिवार को खराब करती है। इससे फ़ायदा क्या है? लीवर में जितना ज़्यादा इफेक्ट, इसका गलत इफेक्ट होता है, किडनी में इफेक्ट होता है, कहाँ का इसका फ़ायदा क्या हमको समझ नहीं आता है। तो शराब में कलयुग रहता है। द्योतम पानम स्त्रियः, उल्टा स्त्री पुरुष, चरित्रहीन स्त्री पुरुष जहाँ रहते हैं वहाँ पर भी कलयुग का निवास होता है, झगड़ा होता है, झमेला होता है। हाँ, कितने झगड़े आजकल होते हैं महाराज। और, और महाराज सोना, बिना कारण जो हिंसा करता है, बिना कारण गाली गलौज करके बात करता है, आदत पड़ जाती है मारपीट करने की, आदत, हाँ आदत हो जाती। बड़ौदा में दो भाई हैं अभी, अब तो बड़े हो गए हैं। <clears throat> उन्होंने बताया, जब वो दोनों कॉलेज में पढ़ते थे, एक क्लास आगे पीछे थे, बड़े भाई की आदत थी कि रोज़ किसी की पिटाई करना, वो नेचर था उसका। अब एक दिन कोई कारण मिला नहीं कि किसकी पिटाई करे। छोटा भाई उधर से आ रहा था, क्लास छूटा था, छोटे भाई से कहा देखो वो लड़का आ रहा है ना, वो जब इधर मेरे पास आवे तो तू यहीं खड़ा हो जा और तू कह देना कि तूने, तूने मेरा पेन क्यों लिया। वो छोटा भाई बोला कि इसने मेरा पेन तो नहीं लिया, मैं कैसे बोलूँगा। बोले नहीं बोलना है क्योंकि मेरे को उसको पीटना है, आज कोई मिला नहीं पीटने के लिए, तू बोलेगा वैसे मैं उसकी पिटाई करूँगा। तो बोला मैं कैसे बोलूँ जब उसने नहीं लिया। तो जानते उसने क्या कहा, बड़े भाई ने कहा कि अब निर्णय तू कर ले, अगर तू बोल देगा कि उसने पेन लिया है तब तो वो पिटेगा। <laughs> आप समझ गए, नहीं बोला तो तू पिटेगा, मेरे को तो पीटने से मतलब है, मेरा आदत एक ना एक व्यक्ति को मेरे को पीटना, इसका नाम है कलयुग। हाँ, अकारण गाली गलौज करना, अकारण पिटाई करना, इसका नाम है कलयुग। चार स्थान कलयुग को दे दिए तो यहाँ रहना। हाँ, कलयुग ने देखा कि भाई ये चारों स्थान राजा परीक्षित के राज्य में तो कहीं दिखाई नहीं दे रहे। कलयुग का प्रारंभ था, भगवान कृष्ण का कुछ दिन पहले ही स्वधामगम, बड़ा अच्छा राज्य था, कहीं जुआ नहीं होता था, कहीं लोग शराब नहीं पीते थे, चरित्रहीन लोग कहीं नहीं थे, गाली गलौज कोई नहीं करता था। कलयुग बोला महाराज अब मैं कहाँ रहूँ, ये तो कहीं है ही नहीं, एक आध स्थान और दीजिए। अब वो भगवान की लीला, कलयुग को रहना था, राजा परीक्षित के मुख से निकल गया आ, जातमान। महाराज कह पुनश्च याचमानाय जात रूपम अदात प्रभु। सोने में निवास करना एक स्थान और दे दिया, गोल्ड, संपत्ति। यहाँ सोना तो एक उत्प्रेक्षा है, लेकिन यहाँ पर मूल है संपत्ति। सोने में कलयुग का निवास। कलयुग बड़ा प्रसन्न, क्यों? ये तो राज्य से निकालना चाहते थे, अब तो घर घर में रहूँगा, सबके पास सोना है। यहाँ भी सब लोग पहने ही होंगे, थोड़ा बहुत पहने कि नहीं पहने, थोड़ा बहुत तो हम भी पहने हुए। तो बोले सोने में कलयुग का निवास।